तो स्वागत है आप सभी लोग का। आज की ये खास जानकारी सिर्फ उन लड़कों के लिए है जो क्लास टेंथ पास आर्मी की GD यानी जनरल ड्यूटी की भर्ती देखते हैं। तो आज मैं बताने वाला हूं कि जो फिजिकल मेजरमेंट होता है वो क्या है आर्मी GD का, और आर्मी GD में जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है उस बीच का ये जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जिनमें अगर लड़के छट जाते हैं तो उन्हें आर्मी में नहीं लिया जाता है। तो अगर इनमें आपकी दिक्कतें हैं तो उसे सही कर लीजिए। और चलिए जो आज की इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको बताऊंगा फिजिकल मेजरमेंट आपका क्या क्या है और पूरी लिस्ट आपको दिखाऊंगा और पिक्चर वीडियो के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे कैसे चेक किया जाता है और किस भर्ती में क्या क्या लगता है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करूंगा आज army GD class tenth pass जो वैकेंसी देखी जाती है उसमें देखिए अक्सर जहां पे हाइट वगैरह आपकी 168 से ही आर्मी की GD की हाइट ली जाती है और 169 कहीं पे होती है, कहीं पे 170 होती है। हर जगह मिनिमम कम से कम आपका 170 के आसपास होता है तो ही आप आर्मी GD की भर्ती देखिए, नहीं तो अगर ज़्यादा कम है तो आर्मी GD की भर्ती मत देखिए। और उसके बाद आपका वेट 50 केजी से कम बिल्कुल नहीं होना चाहिए, चेस्ट आपका 77 और 82 के बीच में होना चाहिए, एज आपकी GD के लिए साढ़े सत्रह से 21 साल होना चाहिए। और देखिए सोल्जर ट्रेडमैन के सोल्जर GD के लिए देख लेते हैं, यहाँ पे सेम वही है। अगर S C S S T में अगर आप आते हैं, एस टी में आते हैं तो कहीं कहीं पे छूट मिलती है। तो एस टी वालों के लिए एक बासठ हाइट हो जाती है, वेट 48 किलो हो जाता है, चेस्ट 77 से बयासी होता है, उम्र की कोई छूट नहीं है, एज की आर्मी में कोई छूट नहीं मिलती है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। और सोल्जर टेक में देख लेते हैं 167 हाइट है, 50 केजी होना चाहिए और 76 से इक्यासी केजी के अंदर मतलब चेस्ट आपका होना चाहिए और साढ़े सत्रह से तेईस साल मिलती है। ठीक है, इसके बाद अभी पिक्चर दिखाने जा रहा हूं, बहुत ही मजेदार, और जितने भी लड़के हैं उन्हें ये अक्सर पूरा एंड तक देखना चाहिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए, ताकि आगे आपको छटने का डर ना रहे। चलिए यहाँ पे टेक देखिए नॉन और यहाँ पे स्केच टेक और क्लर्क में देख लीजिए, वहाँ पे 167 हाइट है और 162 है। ठीक है, 50-50 के जी वेट है। आप ये लोग और ट्रेडमैन में 168 है, 48 के जो वेट है और साढ़े सत्रह से तेईस है। एक बार आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो तो मैं आपको अच्छी तरह से अब आगे समझाऊंगा। ठीक है, एक बार आप इसके स्क्रीनशॉट ले लो, अब आगे बढ़ो। देखो वेट मेजरमेंट आपका होता है, हर चीज नोट होता है। वेट मेजरमेंट होगा आपका, चेस्ट मेजरमेंट मतलब आपका वेट वगैरह देखा जाता है, यहाँ पे चेस्ट आपका देखा जाता है। ठीक है, आपको फुलाना रहता है। और देखिए चेस्ट फुलाने का सबसे अच्छा तरीका मैं बता रहा हूँ, अगर चेस्ट आप सीधा खड़े हो, अगर चाहते हो कि चेस्ट में छड़ जाते हो तो चेस्ट में छटने से कैसे बचोगे, ये आप सीना इसका देख रहे हो इस लड़के का, ये जो सीना है आप लोग को क्या करना है, पहले जब सीधा खड़े होना ना तो मुड़ी नीचे कर लेना। जैसे देखो इस लड़के ने मुड़ी नीचे किया है, अगर मुड़ी नीचे करके खड़ा होते हो और सीना नापते समय थोड़ा सा मुड़ी ऊपर करते हो तो तुम्हारा जो सीना है थोड़ा सा और फूल जाता है, तो वहां पे तुम्हें छटने का कोई डर नहीं रहता है। ये चेस्ट मेजरमेंट करवाने का मैंने तरीका बताया तुम लोगों को। ठीक है, अब आगे चलो, आगे दिखा लेता हूँ। यहाँ पे हाइट वगैरह जो नापी जाती है, अगर किसी की हाइट कम पड़ती है तो अक्सर आप लोग क्या कर सकते हो, थोड़ा बहुत इसे कोई कोई लड़के देहाती नुस्खे आजमाते हैं, नींबू रगड़ लेते हैं, तनी थोड़ा बहुत चोट लगा लेते हैं, फोड़ लेते हैं, मतलब कुछ भी करते हैं वो लोग नुस्खा आजमाते हैं जिनकी हाइट कम होती है, ठीक है, और फिर जाके नपवाते हैं। ये तो हाइट मेजरमेंट की बात थी। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो सब कुछ बायोडेटा बताया गया उसे आप देख सकते हैं आराम से, इसका स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे तो। उसके बाद आपको चेस्ट नंबर वगैरह उसी दौरान मिल जाता है दौड़ निकालने के बाद, ठीक है। उसके बाद तो आपका मेडिकल का जो अगला प्रोसेस होता है वो आपके कागज को अब आगे बढ़ाया जाता है। और अगली वीडियो हमारी वेरिफिकेशन पे रहेगी, तो वेरिफिकेशन के बारे में मैं आपको बता दूंगा कि आर्मी का वेरिफिकेशन कैसे होता है। तो वेरिफिकेशन के लिए कमेंट बॉक्स में करो कि आर्मी का वेरिफिकेशन वीडियो चाहिए, तो वो भी आपको मिल जाएगा। यहाँ तक आपने देखा कि आप लोग के साथ क्या क्या होता है मेजरमेंट के दौरान, ठीक है। तो आप लोग की मुझे आशा और विश्वास है कि आप लोग को ये जानकारी अच्छी तरह से समझ में आई होगी। अगर और कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछो या मांगो या हमसे पूछो। और हाँ, इस सारी जानकारी को लेने के लिए वीडियो के नीचे जब सब्सक्राइब का लाल बटन है उसको दबाओगे तभी ये जानकारी तुम्हें स्टेप बाय स्टेप हर डे या जो भी नई नई अपडेट आती है आर्मी की तो मैं अपडेट करता रहता हूँ। तो जो वीडियो देख रहे हो उसके नीचे लिखा होगा join Indian Army, बगल में सब्सक्राइब का बटन होगा और बेल आइकन, दोनों को दबा दो। और Indian Army में ज्वाइन होना है तो हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जानकारी के लिए चैनल के साथ फटाक से जुड़ जाओ और अपने दोस्तों में भी ये बात शेयर कर दो, ठीक है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।